नमस्कार दोस्तों, guruchela चैनल में आप सभी मित्रों का हार्दिक स्वागत है। आज आपको इस चैनल पे करोंदा की सब्जी बनाना हम सिखाएंगे। हमारे घर पे करोंदा का गाछ लगा हुआ था, हमने ताज़ा ताज़ा करोंदे उससे तोड़े हैं और उनको काटे हैं। काटने के बाद हमें क्या करना है, अच्छी तरह से इसको धोना है। इसके अंदर बीज होता है, उस बीज को निकाल दीजिएगा आप और इसको अच्छी तरह धोना है। फिर गैस पे एक टोपिया रख देना है और गैस को चालू कर देना है। चालू करने के बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर डेढ़ मिरकली, कम से कम 200 ग्राम के आसपास हम, हमने करोंदे तोड़े हैं। डेढ़ मिरकली हमने इसमें तेल डाला है और तेल अच्छी तरह आने के बाद हमें क्या करना है, इस तेल के अंदर हमें जीरा डालना है। जीरा डालें और देख लें कि अच्छी तरह तेल आ गया है तो गैस को एक बार बंद कर दीजिए। उसके अंदर फिर हमने थोड़ी हींग डाली है और इसके अंदर थोड़ा सा सौंफ, सौंफ आपने सौंफ जानते हो होगे, सौंफ को इसके अंदर डाल देना थोड़ी सी। और उसके बाद हम क्या करेंगे, अपने जो करोंदे हैं जो हमने धोके रखे हैं उन करोंदों को इसके अंदर डाल देंगे। और डालने के बाद इसको अच्छी तरह से हिला देना है और गैस को फिर वापस चालू कर देना है। अब हम इसमें क्या करेंगे मित्रों, इसके अंदर सबसे पहले हम इसमें मसाला लेंगे, मिर्च, हल्दी, धनिया और नमक। बहुत ही स्वादिष्ट ये सब्जी बनती है मित्रों, खाने में बहुत ही चटपटी सब्जी ये होती है और शरीर के लिए गुणकारी भी होती है। हमने आधा चम्मच इसमें हरी मिर्च डाले हैं, स्वादानुसार आप इसमें नमक ऐड कीजिएगा और थोड़ा सा हल्दी इसमें डालिएगा। और आपको क्या करना है, आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा आप इसके अंदर धनिया आपको डालना है और अच्छी तरह से इसको हिलाना है। और हिलाने के बाद आपको देखना है कि आपका करोंदा सीजा कि नहीं सीजा। इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है मित्रों, कुछ ही मिनटों में ये सब्जी, चटपटी सब्जी आपकी तैयार हो जाती है। ये देखिए, मसालों को अच्छी तरह से इसमें मिलाना और इसको दबा के देखिए कि आपका करोंदा सीजा है कि नहीं सीजा है। और ये हमारी करोंदा की सब्जी बनके तैयार हो रही है। ये देखिए, ये एकदम सीज गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ी सी चीनी इसमें ऐड करेंगे ताकि हमारी सब्जी खट्टी मीठी सब्जी, बहुत चटपटी सब्जी हमारी तैयार हो। और ये देखिए, ये पूरी सीज गई है। अब इसमें हम क्या कर रहे हैं, एक बड़ा चम्मच इसके अंदर हम चीनी, ये देखिए चीनी है, इस चीनी को हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं। ऐड करने के बाद हमें इसको अच्छी तरह से इसको हिलाना है और ये आपकी सब्जी, चटपटी सब्जी, करोंदे की सब्जी आपकी बनकर तैयार है। इस तरह से आप अपने घर पे करोंदे की सब्जी बना सकते हैं और ये खाने में बहुत ही लाजवाब बनती है और ये शरीर में भी बहुत ही गुणकारी होती है। अगर करोंदा का पेड़ आपके घर में है और करोंदा लगता है तो आप इस तरह से सब्जी बनाकर आप उसका आनंद ले सकते हैं। जय हिंद।